Hello subscriber, this is Priya. तो आज स्टार्ट करते हैं class 8 civics chapter 10 law and social justice. हमारी कंट्री में लॉज बनाए गए हैं, कानून बनाए हैं जिससे कि लोगों को जस्टिस मिल सके, इंसाफ मिल सके। एक दिन चिंकी अपनी फ्रेंड चमेली से पूछती है कि ये लॉज होते क्यों हैं, तो चमेली बताती है लॉज की वजह से वर्कर्स को फेयरली पेड किया जाता है। इसका मतलब है कि वर्कर के साथ गलत नहीं होता है, जितनी उन्होंने मेहनत की है उन्हें उतना पैसा मिलता है। और गवर्नमेंट ने तो मिनिमम वेजेस पे भी लॉ बनाया है। मिनिमम वेजेस बोले तो कम से कम इतना पैसा जितना उन्होंने काम किया है इतना तो उन्हें मिलना ही मिलना चाहिए। लॉ बनाने से ही सब कुछ नहीं होता, इनको इन्फोर्स भी करवाना पड़ता है, लागू कराना पड़ता है, इनको फॉलो करना पड़ता है, तभी तो फायदा है लॉज का। कोई भी वर्कर्स के साथ एक्सप्लोइटेशन नहीं कर सकता। एक्सप्लोइटेशन मतलब होता है उनसे काम निकालना या ज़बरदस्ती उनसे काम करवाना और कम पैसे देना। बॉन्डेज मीन्स होता है गुलामी करवाना। तो ये सब चीज़ें नहीं कर सकता कोई भी वर्कर के साथ। अगर ऐसा कोई करेगा तो लॉ बने हुए हैं और उससे उसको पनिशमेंट मिलेगी। यहाँ तक कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा गया है कि अगर किसी बच्चे की एज 14 है या उससे कम है, उसको फैक्ट्री में कोई भी हजार्डियस काम नहीं करवाया जाएगा। हजार्डियस मतलब होता है खतरनाक काम, जैसे केमिकल की फैक्ट्रीज होती है, क्योंकि ये टाइम तो बच्चों का एजुकेशन का होता है। अगर कोई ऐसा करवाता है तो उसे मिलेगी पनिशमेंट। अब ध्यान से सुनना एक दर्दनाक कहानी। ये भोपाल की स्टोरी है और इसका नाम है भोपाल गैस ट्रेजेडी। काफी ईयर्स पहले यहाँ पे एक ट्रेजेडी हुई थी। एक कंपनी थी, अमेरिकन कंपनी यूनियन कार्बाइड की। यूनियन कार्बाइड बोले तो पेस्टिसाइड की। वहाँ पे पेस्टिसाइड बनते थे। पेस्टिसाइड मतलब तो आप सभी जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो मैं बता देती हूँ। जो फार्मर्स क्रॉप पे स्प्रे करते हैं ना, उसे बोलते हैं पेस्टिसाइड, जिससे कि कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। सेकेंड दिसंबर 1984 में आधी रात को मिथाइल आइसोसाइनेट, एक हाईली पॉइजनस गैस लीक हो जाती है इस फैक्ट्री में से। एक विमेन जिसका नाम था अजीजा सुल्तान, वो बताती हैं 12:30 रात में मेरा बेटा खांस रहा था बहुत बुरी तरीके से। जब मेरी आंख खुली तो मैंने देखा पूरे रूम में सफेद रंग का धुआं ही धुआं हो रखा है और सब जगह से लोग बोल रहे हैं भागो भागो। और ये भी बहुत बुरी तरीके से खांस रही थी, इनको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी और आईज में भी बहुत ज़्यादा जलन मच रही थी। शॉक्ड करने वाली न्यूज़ तो ये थी कि 3 दिन के अंदर अंदर 8000 पीपल की डेथ हो गई थी और हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड मेम्ड हो गए थे, घायल हो गए थे, बेहोश हो गए थे। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस इंसिडेंट की वजह से पुअर वर्किंग क्लासेस फैमिलीज को हुआ था। 50,000 पीपल्स को तो वर्क ही नहीं मिला था इस इंसिडेंट के बाद, और ज़्यादातर लोगों को तो रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हो गए थे, आई में प्रॉब्लम हो गई थी, जो चिल्ड्रंस है उनको एबनॉर्मेलिटीज हो गई थी। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। ये ट्रेजेडी कोई एक्सीडेंट नहीं था, यहाँ पे सेफ्टी मेजर को इग्नोर किया गया था। कोई भी कैसी भी मशीन नहीं लगी थी सेफ्टी मेजर्स की, क्योंकि जो कंपनी वाले होते हैं ना उनको तो पैसा बचाने से मतलब है, तो उन्होंने कॉस्ट कटिंग की थी, उन्होंने कोई भी सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए थे, इस वजह से इंसिडेंट हुआ था। जो वर्कर्स इस ट्रेजेडी में बच गए थे उन्होंने बोला कि हमें कंपनसेशन चाहिए, हमें पैसा चाहिए, क्योंकि हम लोग के साथ गलत हुआ है, तो कम से कम हमें थ्री डॉलर बिलियन चाहिए। तो गवर्नमेंट ने भी हेल्प की, बोला कंपनी से कि आपको इतना देना ही पड़ेगा, लेकिन कंपनी वाले कहाँ देने वाले थे, उन्होंने तो सिर्फ फोर सेवेंटी डॉलर मिलियन दिया। अब होना क्या था दोस्तों, देखो इन अमेरिकन कंपनी ने, एक कंपनी थी डाउ केमिकल कंपनी, उसको बेच दी अपनी कंपनी और चल पड़े प्रॉफिट कमा के अपने यूएस से अमेरिका। फिर ये जो डाउ कंपनी थी ना, इसने तो मना ही कर दिया कि हम कोई भी ये जो टॉक्सिकल केमिकल है इसको हटाने नहीं वाले, कोई क्लीन नहीं करने वाले, हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मुझे एक बात समझ नहीं आती कि अमेरिकन कंपनी ने कम किया था क्या अत्याचार, जो डाउ केमिकल कंपनी भी कसर पूरी करने आ गई अपनी। आज भी लोग इंसाफ मांग रहे हैं कि हमें इंसाफ दो, भोपाल गैस ट्रेजेडी से लाइफ खराब हो गई है लोगों की। ये सब सुनने के बाद चिंकी चमेली से बोलती है, what is a worker's worth, worker की क्या वैल्यू है। तो चमेली बोलती है, यार देख, जो कंपनीज होती है ना वो कॉस्ट को सेव करती है सेफ्टी मेजर ना लगा के, और अर्न करती है हायर प्रॉफिट। कैसे कि वो जो वर्कर्स होते हैं उनको कम पैसे दिए जाते हैं और काम ज़्यादा करवाया जाता है, तो इस वजह से जो कंपनी है ना हायर प्रॉफिट कमा लेती है और उनको तो अपने बस पैसों से मतलब होता है। लेकिन यूएसए में ऐसा नहीं है, वहाँ पे हाई वेजेस मिलते हैं वर्कर्स को, क्योंकि वो एक रिच कंट्री है, अमीर देश है, और वहाँ पे सेफ्टी मेजर भी काफ़ी अच्छे लिए जाते हैं। लेकिन इंडिया में तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पे तो लो वेजेस मिलते हैं वर्कर्स को, क्योंकि ये पुअर कंट्री है, गरीब देश है, और यहाँ पे जो सेफ्टी मेजर्स होते हैं वो भी बहुत लोअर हैं, अच्छे वाले नहीं हैं। इसीलिए इंडिया जैसी कंट्री में इन्फोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। सेफ्टी लॉ को इन्फोर्स करवाना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा है राइट टू लाइफ, आर्टिकल 21 में। राइट टू लाइफ मतलब होता है कि जीने का अधिकार, सबको अधिकार है कि वो सेफ एनवायरनमेंट में जिए, उनके साथ कुछ भी गलत ना हो। सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि सेफ एनवायरनमेंट होना चाहिए, जैसे कि पॉल्यूशन फ्री वाटर और एयर मिलनी चाहिए लोगों को। दिल्ली में तो यमुना रिवर इतनी ज़्यादा पॉल्यूट हो गई थी कि बस पूछो ही मत। तो कोर्ट ने डिसीजन लिया कि यमुना के आसपास जो भी फैक्ट्रीज है उनको हटा के कहीं और शिफ्ट कर दिया जाए, लेकिन ये नहीं सोचा कहीं और शिफ्ट करोगे तो वहाँ पे भी तो पॉल्यूशन होगा। इस पूरी स्टोरी का कंक्लूजन ये निकलता है कि लॉज कितने नेसेसरी होते हैं, कितने इंपॉर्टेंट होते हैं हम लोगों के लिए। लॉज अगर ना हो तो लोग एक दूसरे के साथ अनफेयर करने लग जाए, गलत करने लग जाए, कोई किसी से डरे ही नहीं। ये थी इस चैप्टर की शॉर्ट स्टोरी। अब हम इसे पढ़ेंगे डिटेल में। Do you recall the story of a shirt? आपने क्लास सेवेंथ में पढ़ी होगी स्टोरी शर्ट की, कि कैसे शर्ट को प्रोड्यूस किया जाता है, कॉटन से कैसे शर्ट बनती है और कैसे उसको बाय करते हैं मार्केट में। तो बाइंग और सेलिंग हर एक स्टेप में आता है। जैसे कि हमने कॉटन खरीदा तो इसका मतलब हमने बाय किया है और उसको हम आगे जाके मार्केट में सेल करेंगे, फिर उस कॉटन से शर्ट बनेगी। तो ऐसे करके एक पर्सन दूसरे पर्सन से बाय करता है और उसको मार्केट में सेल करता है। तो ये एक चेन की तरह ही तो हो गया। मेनी ऑफ द पीपल, मतलब बहुत सारे लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं शर्ट के प्रोडक्शन में। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर मार्केट गए तो मार्केट से जब आपने शर्ट बाय करी है, खरीदी है, तो उस शर्ट के, उस शर्ट को बनाने में कॉटन लगा होगा। अब उस कॉटन को फार्मर ही तो लेकर आए होंगे, लेकिन आपको क्या लगेगा कि हमें तो भैया ये शॉप वाला दे रहा है तो ये लेकर आया है, फार्मर्स का तो कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं होता, फार्मर का भी इसमें कंट्रीब्यूशन होता है। जैसे कि हमने क्लास सेवन शर्ट वाली स्टोरी में पढ़ा था कि उन लोगों के साथ कितना गलत करते हैं, जो फार्मर्स होते हैं उनको बहुत ही कम पैसा दिया जाता है, तो उनके साथ एक्सप्लोइटेशन होता है। एक्सप्लोइटेशन मतलब होता है कि अनफेयर, अनफेयर तरीके से उनसे काम करवाया जा रहा है, उनको कम पैसों में काम करवाया जा रहा है और ज़्यादा काम लिया जा रहा है उन लोगों से। ऐसे ही जो एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री होती है उसमें जो वर्कर काम करते हैं उनके साथ भी ऐसे ही होता है, उनको भी बहुत कम पैसे दिए जाते हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि जो मार्केट में एक्सप्लोइटेशन होता है वो किन किन लोगों के साथ होता है, जैसे कि वर्कर्स हो गए, कंज्यूमर्स हो गए और प्रोड्यूसर्स हो गए। तो प्रॉफिट कौन कमाता है? तो प्रॉफिट कमाते हैं बिजनेस पर्सन्स, वही सारा प्रॉफिट ले जाते हैं। इन बेचारों को तो कुछ मिलता ही नहीं है, ये तो लॉस में रह जाते हैं वर्कर्स, कंज्यूमर और प्रोड्यूसर्स। अब इतना एक्सप्लोइटेशन होगा इन लोगों के साथ तो गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ तो करना चाहिए ना। तो गवर्नमेंट ने बनाए हैं इन लोगों के लिए लॉज। अब लॉज ऐसे बनाए हैं जिससे कि ये लोग प्रोटेक्ट हो सके, इन लोगों को थोड़ा सेफ्टी मिल सके और इनके साथ अनफेयर प्रैक्टिस ना हो। तो बोलते हैं ना, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। अब जो भी इन लोगों के साथ करेगा गलत तो उन लोगों को मिलेगी पनिशमेंट। तो अब देखते हैं कि लॉज, ये कानून कैसे बनाए थे गवर्नमेंट ने और क्यों बनाए थे।
इस पिक्चर को देख के तो आप पता लगा ही सकते हैं कि कैसे जो वर्कर्स होते हैं, मजदूर लोग होते हैं, मेहनत करके अपना गुजारा करते हैं। अब हम देखेंगे कि कॉमन मार्केट में जो मार्केट्स होती हैं ना, वहाँ पर लॉस कैसे बनाई है गवर्नमेंट ने। सबसे मेन इंपॉर्टेंट थिंग तो है इशू ऑफ वर्कर्स वेजेस। लोगों को पैसा नहीं दिया जाता, वर्कर से काम तो करवा लेते हैं लेकिन वेजेस ही नहीं देते हैं उनको, पैसा ही नहीं देते हैं, क्योंकि जो प्राइवेट कंपनीज वाले होते हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, बिजनेस पर्सन्स होते हैं, उन्हें तो बस अपना प्रॉफिट चाहिए ना, बाकी दुनिया जाए भाड़ में। ये वर्कर्स को उतना मनी नहीं देते जितना उन लोगों ने काम किया होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर उन्होंने 100 रुपीज़ का वर्क किया है तो उन्हें 50 रुपीज़ दे देंगे और बाकी के 50 अपने पास एज अ प्रॉफिट रख लेंगे। और कभी-कभी तो ये वर्कर्स को पैसे देते ही नहीं है, मनी देते ही नहीं है, इतना अनफेयर करते हैं, इतना गलत करते हैं वर्कर्स के साथ। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने लॉज बनाए वर्कर वेजेस के लिए कि इन लोगों को प्रॉपर मनी मिलना चाहिए, जितना इन लोगों ने काम किया है उतना तो एटलीस्ट तुम्हें देना ही पड़ेगा। इस मिनिमम वेज लॉ के अकॉर्डिंग ये बोला गया कि जो एम्प्लॉयर्स हैं, जो वर्कर्स को जॉब प्रोवाइड करवाते हैं कंपनी में, उन लोगों को वर्कर्स को पैसा देना ही पड़ेगा। जितना उन्होंने काम किया है उतना तो मिनिमम वेज देना ही देना पड़ेगा। और गवर्नमेंट ने एक मिनिमम वेज भी रख दिया, जैसे कि 100 रुपीज़ या 200 रुपीज़ की 200 रुपीज़ तो देना ही देना पड़ेगा एम्प्लॉयर्स को, कुछ भी करके वर्कर्स के साथ अनफेयर होने नहीं देंगे गवर्नमेंट। गवर्नमेंट इस लॉ से ये इंश्योर करना चाहती थी लोगों को कि वर्कर्स के साथ अब गलत नहीं होगा, उनको फेयरली पेड किया जाएगा, जो भी पैसा उनको फेयरली दिया जाएगा, जितनी उन्होंने मेहनत की है, जितना काम किया है उतना मनी मिलेगा। और अंडर पेड मतलब जो हाफ मनी देते थे तो इस टाइप से नहीं होगा, पूरा पूरा मनी मिलेगा उनको वर्क का। गवर्नमेंट भी इस मिनिमम वेजेस को रिवाइज करती रहती है एवरी ईयर कि कितना कितना वर्कर्स को मनी मिलना चाहिए एवरी ईयर। मिनिमम वेजेस का जो लॉ है वो वर्कर्स को प्रोटेक्ट करके रखता है, वर्कर को सिक्योरिटीज है कि चलो जितना हम वर्क कर रहे हैं उतना मनी तो मिल रहा है हमें। तो ऐसे ही काफ़ी सारे लॉज होते हैं प्रोड्यूसर्स और कंज्यूमर के लिए। तो प्रोड्यूसर वो लोग होते हैं जो चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि शर्ट के केस में हमने देखा था फार्मर्स हैं वो प्रोड्यूस कर रहे हैं कॉटन वगैरह, और जो कंज्यूमर होते हैं वो हम जैसे लोग होते हैं जो मार्केट से शर्ट खरीदते हैं। तो जो लोग खरीदते हैं वो होते हैं कंज्यूमर, और जो लोग बनाते हैं वो होते हैं प्रोड्यूसर्स। अब इन लॉज की वजह से ना, ये जो लॉ बनाते हैं, कानून बनाते हैं गवर्नमेंट, तो जो थ्री पार्टीज होती हैं, जैसे कि वर्कर्स हो गए, कंज्यूमर्स हो गए, प्रोड्यूसर्स हो गए, तो इनके साथ कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं होता, उनके साथ कुछ भी गलत नहीं होता, सारा कुछ फेयरली होता है काम।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे वर्कर्स मिल में वर्क कर रहे हैं। ये एक टेक्सटाइल मिल है अहमदाबाद की। अब यहाँ पे नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ में क्या हुआ था, देखो पावर लूम आ गया था। अब पावर लूम तो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है सारी मशीन्स, अब लोगों की तो ज़रूरत ही नहीं है, वर्कर्स की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये जितने भी वर्कर्स थे ये हो गए परेशान, क्योंकि इनके हाथ से छीन ली थी जॉब। अब ये लोग क्या करें, कैसे इस कंपटीशन को बीट करें, इनके लिए तो प्रॉब्लम ही क्रिएट हो गई थी ना। तो ऐसा हुआ था नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ में। यहाँ पे इस टेबल में कुछ इंपॉर्टेंट लॉज बताए हैं और ये भी बताया गया है कि ये लॉज क्यों नेसेसरी है, क्यों ज़रूरत पड़ती है इन लॉज की, और कौन-कौन पीपल्स होते हैं जो इन लॉ के थ्रू अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाते हैं, खुद को सेव कर पाते हैं और इन लॉ का यूज़ करते हैं। फर्स्ट लॉ है मिनिमम वेजेस एक्ट। इसका मतलब है किसी भी वर्कर को इतना मनी तो मिलना चाहिए जितना उसने काम किया है, तो मिनिमम पैसा तो उसे मिलना ही चाहिए उसके काम के जितना। और ये नेसेसरी क्यों है लॉ? क्योंकि वर्कर को चाहिए, क्योंकि वर्कर्स को पूरे पैसे नहीं मिलते थे, जितना वो लोग काम करते थे उतना पैसा नहीं दिया जाता था। तो इस लॉ की वजह से ये हुआ कि उन लोगों को उतने पैसे मिलते थे जितना वो काम करते थे। और इस लॉ की वजह से किन किन लोगों को बेनिफिट हुआ है, देखो वर्कर्स को, लेबरर्स को, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जो होते हैं, जो फैक्ट्री वर्कर्स होते हैं, डोमेस्टिक वर्कर होते हैं, इन सभी को तो बेनिफिट मिला है, ये सभी लोग तो प्रोटेक्ट हो पाए हैं क्योंकि लॉ बनने की वजह से अब इन्हें फेयर वेजेस मिलने लग गए। ऐसे ही जो सेकंड लॉ है वो है सेफ्टी मेजर्स पे, जैसे कि अलार्म सिस्टम हो गया, इमरजेंसी एग्जिट हो गया, तो ये सब कुछ अगर वर्क प्लेस पे होगा तो लोगों की प्रोटेक्शन हो पाएगी। तो why is it necessary, necessary क्यों है? जिस क्योंकि इससे एक्सीडेंट है ना वो नहीं होंगे। तो एक्सीडेंट को अवॉइड करने के लिए हम सेफ्टी मेजर्स लगवाते हैं वर्क प्लेसेस पे। और इससे किन किन लोगों को ज़्यादा बेनिफिट होता है, इसमें आते हैं लेबर, वर्कर्स, इन सबको बेनिफिट होता है क्योंकि सेफ्टी मेजर्स होते हैं वर्क प्लेस पे। नेक्स्ट है क्वालिटी ऑफ गुड्स। अब सामान की क्वालिटी अच्छी होगी तो लोगों को प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी, उन्हें पुअर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स नहीं मिलेंगे, अच्छे प्रोडक्ट्स मिलेंगे। और ये क्यों नेसेसरी है, कौन-कौन लोग इससे प्रोटेक्ट हो पाते हैं? सभी पीपल्स। अगर गुड्स की क्वालिटी अच्छी होगी, सामान की क्वालिटी अच्छी होगी मार्केट में, तो सभी लोगों को तो बेनिफिट होगा। तो ऐसे ही काफ़ी सारे और भी लॉज हैं। अगर कोई लॉ एसेंशियल गुड्स के प्राइस को हाई नहीं होने दे रहा है, बढ़ने नहीं दे रहा है, तो इससे किन लोगों को बेनिफिट होगा? पहले तो ये देखो एसेंशियल गुड होता क्या है, जैसे कि सॉल्ट हो गया, वीट हो गया, जिसके बिना हम रह ही नहीं सकते हैं। तो अगर इनकी प्राइस हाई नहीं होगी तो इससे किसको बेनिफिट होगा? इससे सबसे ज़्यादा पुअर पीपल को हेल्प मिलेगी, क्योंकि वो इतने हाई प्राइस में एसेंशियल गुड्स को नहीं खरीद पाएंगे। तो ये जो लॉ है इनकी हेल्प करेगा और वो लोग सामान को खरीद पाएंगे, अफोर्ड कर पाएंगे अगर सस्ते दामों में चीज़ें होंगी तो।
इस लॉ में ये बताया गया है कि फैक्ट्रीज जो हैं वो पॉल्यूशन ना करें, एयर और वाटर को गंदा ना करें। अब इससे किसको हेल्प मिलेगी? हमारे एनवायरनमेंट को, एनवायरनमेंट क्लीन हो सकेगा इससे, और इससे हम सभी पीपल्स को, ऑल पीपल्स को बेनिफिट होगा। इस लॉ में बताया गया है कि जो वर्क प्लेसेस पे चाइल्ड लेबर से काम करवाया जाता है वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए। अगर कोई ऐसा करेगा तो उसे पनिशमेंट मिलेगी। इस लॉ की वजह से जो चिल्ड्रंस हैं उनका करियर प्रोटेक्ट हो सकेगा, वो बच्चे पढ़ सकेंगे फैक्ट्री में काम करने की बजाय। इससे चिल्ड्रंस को प्रोटेक्शन मिल सकेगी, वो लोग अपनी एजुकेशन को अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे। ऐसे ही वर्कर और यूनियन एसोसिएशन के लॉ बने हुए हैं। इससे जो वर्कर्स होते हैं उनको प्रोटेक्शन मिल सकेगी, उनकी जो वर्किंग कंडीशन है वो अच्छी हो सकेगी, उनको वेजेस अच्छे से मिल सकेंगे। तो ये वर्कर और लेबर के लिए प्रोटेक्शन है, उनको सेफ्टी मिलती है इस लॉ से। अब आपको इतना तो आइडिया लग ही गया होगा ना कि लॉ क्यों बनाए जाते हैं और ये क्यों नेसेसरी होते हैं और किन लोगों को ये लॉ प्रोटेक्ट करते हैं। अभी हमने लॉज के बारे में देखा। अब ये लॉ बना देना ही इनफ नहीं है कि बस लॉ बना दिया और काम खत्म, नहीं, इसको इम्प्लीमेंट भी करना चाहिए, इसको इन्फोर्स करवाना चाहिए, लागू करवाना चाहिए, तभी लोगों को बेनिफिट मिलेगा। अगर गवर्नमेंट इनको लागू ही नहीं करवाएगी तो कोई भी लोग अप्लाई करेंगे ही नहीं इन लॉज को, और लॉज को अगर अप्लाई नहीं करेंगे तो फिर बनने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। अगर लोग मानेंगे ही नहीं लॉज को तो क्या फ़ायदा फिर बनने का लॉज का। तो इस वजह से लॉ को इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है, लागू करना ज़रूरी है। लोग इस लॉ को फॉलो करें, अप्लाई करें अपनी लाइफ में, तब जाके कुछ बेनिफिट होगा वर्कर्स को। क्योंकि इम्प्लीमेंट करने से जो वीक पीपल हैं वो स्ट्रॉन्ग से प्रोटेक्ट हो पाएंगे, क्योंकि स्ट्रॉन्ग पीपल तो वीक पीपल को दबाते और सताते थे, तो लॉस की वजह से वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। जैसे कि जो वर्कर्स हैं उनको फेयर वेजेस मिलेगा, जितना उन्होंने काम किया है उतना पैसा मिलेगा। और गवर्नमेंट को इंस्पेक्ट भी करना चाहिए वर्क साइट पे कि क्या वर्कर्स को सही वेजेस मिल रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन लोगों के साथ गलत हो रहा है। अगर गलत हो रहा है तो गवर्नमेंट को पनिश करना चाहिए जो लोग उनके साथ गलत कर रहे हैं उन लोगों को। जब वर्कर्स अपने आप को पुअर, गरीब और पावरलेस समझते हैं तो उनके मन में डाउट होता है, फियर होता है, डर होता है कि हम अपनी फ्यूचर अर्निंग को कहीं ख़त्म ना कर दे, कहीं ऐसा तो नहीं जो छोटी मोटी हमें जॉब मिल रखी है वो भी हमसे छिन जाए। तो एम्प्लॉयर्स जो उनको जॉब देते हैं वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और उनको कम से कम पैसे देते हैं काम करने के। इसी वजह से लॉस की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अगर लॉस इन्फोर्स होंगे, इम्प्लीमेंट होंगे तो एम्प्लॉयर्स वर्कर्स के साथ गलत नहीं कर पाएंगे, उन लोगों का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे, उन्हें प्रॉपर जितनी अर्निंग उन्हें देनी चाहिए उतनी उन लोगों को देंगे।
लॉज बनने के बाद इन्फोर्स किए जाते हैं। इन्फोर्स बोले तो लागू करना। तो लागू करने के बाद गवर्नमेंट प्राइवेट कंपनीज पे अपना पूरा कंट्रोल कर लेती है और जो वर्कर्स होते हैं उनको Social Justice मिलता है, इंसाफ मिलता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी बहुत सारे फंडामेंटल राइट हैं। फंडामेंटल बोले तो बेसिक राइट, जो कि सभी का अधिकार है लेने का, जैसे कि राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, किसी के साथ भी एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए, जोर ज़बरदस्ती से किसी के साथ भी काम नहीं करवाना चाहिए। जैसे कि वर्कर्स के साथ होता है, उनको काम के बहुत कम पैसे दिए जाते हैं, बहुत कम मनी दिया जाता है, लो वेजेस दिए जाते हैं और उनसे बॉन्डेज यानी कि उनको बांध के उनको ज़बरदस्ती काम करवाया जाता है और पैसा भी नहीं दिया जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसके लिए भी बहुत सारे लॉज बनाए गए हैं। और जो 14 इयर्स के बच्चे होते हैं उनको भी काम करने के लिए परमिशन नहीं दी जा दी जानी चाहिए फैक्ट्रीज़ में, क्योंकि वो तो छोटे हैं ना, उनको तो पढ़ना चाहिए, उनको तो एजुकेशन चाहिए। तुम एजुकेशन की जगह पे उन बेचारे बच्चों को काम पे लगा दोगे तो उनका फ्यूचर तो वैसे ही ख़राब हो जाएगा ना। मुझे तो अपने बचपन की याद आ गई। मेरी एक फ्रेंड थी, वो हज़ार्डियस फैक्ट्री में काम करती थी। उसने पढ़ाई छोड़ दी थी जब वो सेकंड क्लास में थी। हज़ार्डियस फैक्ट्री बोले तो जैसे केमिकल की फैक्ट्रीज होती है, माइंस की फैक्ट्रीज होती है, फ्यूचर ही बर्बाद हो जाता है बच्चों का यहाँ पे। ये जो लॉज है वो प्रैक्टिस में कैसे आते हैं, मतलब कि कैसे अप्लाई किए जाते हैं, क्या लोग इनको फॉलो करते हैं, क्या गवर्नमेंट फॉलो करती है और लोगों को Social Justice मिल पाता है या नहीं मिल पाता है, ये सारे क्वेश्चन के आंसर हम इस चैप्टर में आगे देखेंगे। तो चलो आगे भी पढ़ना पड़ेगा अब तो इस चैप्टर को। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग 4 मिलियन चिल्ड्रंस जिनकी एज 5 और 14 के बीच में है, वो हजार्डियस फैक्ट्री में काम कर रहे थे। 2016 में तो पार्लियामेंट ने चाइल्ड लेबर भी चेंज किया था, अमेंड किया था, उसमें चेंजेस लेकर आए थे जिससे कि जो चिल्ड्रंस हैं उनसे काम ना करवाया जाए। इसे एक ऑफेंस भी माना गया। ऑफेंस बोले तो अपराध। अब कोई भी छोटे बच्चों से हजार्डियस फैक्ट्री में काम कराएगा तो उससे फाइन देना पड़ेगा 20,000 से लेकर 50,000 तक, या फिर 6 मंथ से लेकर 2 इयर्स तक जेल में सड़ना पड़ेगा। ये सब इसलिए करना पड़ा जिससे कि फैक्ट्री वाले डर जाएं और छोटे बच्चों को काम पे ना रखें, उन्हें पढ़ने दें। गवर्नमेंट ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे भी एक पोर्टल बनाया है जिससे कि लोग यहाँ पर कंप्लेंट फाइल कर सकें। अगर कोई देखता है कि चाइल्ड लेबर है कहीं पर, कहीं पर छोटे बच्चे काम कर रहे हैं और उसकी कंप्लेंट करनी है, तो वो डायरेक्ट जाके इस पोर्टल पे कंप्लेंट कर सकते हैं। इस पोर्टल का नाम है पेंसिल।
पेंसिल बोले तो platform for effective enforcement for no child labour. ध्यान से देखो इस छोटे बच्चे को, अगर ऐसा कोई बच्चा आपको किसी भी दुकान पे दिखाई देता है तो उसकी कंप्लेन सीधा गवर्नमेंट के पास करना, जिससे कि वो ये सारे काम छोड़ के अपने एजुकेशन पे फोकस करे, पढ़ाई करे। यहाँ पे छोटी सी बच्ची भी बर्तन धो रही है, तो घर घर जाके बर्तन धोना ये भी तो गलत है, इससे भी तो बच्चे की पढ़ाई इफेक्ट करती है। ये स्कूल ना जाके लोगों के घर में बर्तन धो रही है, ये कितना गलत है ना। तो अगर आपको कोई भी ऐसा बच्चा दिखे तो उसकी कंप्लेन आप गवर्नमेंट पे कर सकते हैं, जिससे कि गवर्नमेंट एक्शन लेगी और उस बच्चे को भेजेगी स्कूल। भोपाल गैस ट्रेजेडी बहुत साल पहले की बात है। भोपाल में एक कंपनी थी, अमेरिकन कंपनी यूनियन कार्बाइड। वहाँ पे पेस्टिसाइड्स बनते थे, केमिकल फैक्ट्री थी। उसमें मिथाइल आइसोसाइनेट, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एम आई सी, ये एक पॉइजनस गैस थी और ये एक दिन रात में सेकेंड दिसंबर को लीक हो गई ये गैस, और उसकी वजह से क्या-क्या हुआ वो हम आगे देखेंगे। जब ये इंसिडेंट हुआ था रात में, तो उस टाइम एक लेडी थी अजीज़ा सुल्तान, वो बताती हैं कि रात को साढ़े बारह बजे ट्वेल्व थर्टी के टाइम मेरे बेबी को, बच्चे को कफ खांसी होने लगी, वो खांसने लग गया और पूरा रूम एक वाइट धुएँ से भर गया था, सफ़ेद रंग का पूरे में धुआँ हो गया था और हम लोगों को सांस भी नहीं आ रही थी, बहुत मुश्किल से हम सांस ले पा रहे थे। हमारी आईज़ में भी बर्निंग जल रही थी, हमारी आंखें, ऐसा लग रहा था पता नहीं क्या ही डाल दिया वो हमारी आईज़ में। इस ट्रेजेडी के तीन दिन के अंदर अंदर एट थाउजेंड पीपल मर गए थे। बताओ, तीन दिन के अंदर अंदर, और हंड्रेड ऑफ थाउजेंड तो घायल ही हो गए थे। मेम मीन्स होता है घायल। क्या ट्रेजेडी थी, इसने तो हिला के ही रख दिया लोगों को। इस फिगर में आप देख भी सकते हैं जो लोग मर चुके हैं उन लोगों को कैसे इकट्ठा करके जलाया जा रहा है एक साथ। इस पॉइजनस गैस की वजह से ज़्यादातर पुअर पीपल्स मरे हैं और जो वर्किंग क्लास फैमिलीज हैं वो लोग इफ़ेक्ट हुए हैं। फिफ्टी थाउजेंड पीपल्स तो आज भी बीमार हैं इस वजह से, और ज़्यादातर लोगों के तो रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर यानी कि बहुत ज़्यादा उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आइज़ में प्रॉब्लम हो रही है और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ गई हैं। यहाँ पे इस फिगर में भी देख सकते हैं आप कि इस ये छोटी सी बच्ची कैसे बैठी है और इसकी आईज़ भी ख़राब हो चुकी हैं, हाथ भी काम नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स आई थी लोगों को।
ये डिज़ास्टर, ट्रेजेडी कोई एक्सीडेंट नहीं थी, अचानक नहीं हुआ था ये सब चीज़ें, एसेंशियल सेफ्टी मेजर नहीं लिए गए थे, इस वजह से हुआ था ये डिज़ास्टर। क्योंकि जो बिजनेसमैन है, जो फैक्ट्रीज हैं, वो तो अपना पैसा बचाएँगी ना, तो उन्होंने क्या करा कि कॉस्ट कटिंग करना शुरू कर दी। सोचा कि सेफ्टी मेजर्स कौन लेकर आए, वो भी तो पैसों से आएँगे, मशीन्स भी तो पैसों से आएँगी, तो क्यों लगाए हम फालतू में, अपना पैसा बचाओ, भाड़ में जाने दो वर्कर्स को। तो इस वजह से हुआ था ये इंसिडेंट, ये कोई एक्सीडेंट नहीं था, ये इग्नोर किया गया था चीज़ों को। अगर सेफ्टी मेजर्स होते तो ऐसा नहीं होता। इस फिगर में भी आप देख सकते हैं जो यूनियन कार्बाइड कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं ना, वो कैसे प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमें इंसाफ दो, हमारे साथ गलत हुआ है। जितने भी पीपल्स इस ट्रेजेडी के शिकार बने थे वो सभी मिलके गए गवर्नमेंट के पास और बोला कि हम लोग गैस विक्टिम हैं, हम लोग के साथ गलत हुआ है, हम लोग के पास एविडेंस भी है, सबूत है अमेरिकन कंपनी के खिलाफ, उन लोगों ने बहुत गलत किया है, अगर सेफ्टी मेजर होते तो हम लोगों को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं झेलनी पड़ती। गवर्नमेंट ने फिर इन विक्टिम्स की हेल्प करने की कोशिश की और बोला कि जो यूनियन कार्बाइड अमेरिकन कंपनी है ना, उसके अगेंस्ट सिविल केस होगा, उन लोगों को थ्री डॉलर बिलियन कंपनसेशन देना पड़ेगा। लेकिन जो अमेरिकन कंपनी थी वो कहाँ इतना पैसा देने वाली थी, उन्होंने सिर्फ फोर सेवेंटी डॉलर मिलियन दिया और यहाँ से निकल लिए। लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में भी जाके बोला कि अमेरिकन कंपनी तो बहुत कम पैसा दे रही है, इससे क्या होगा हमारा, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट में भी कोई ज़्यादा एक्शन नहीं लिया गया। यूनियन कार्बाइड जो अमेरिकन कंपनी थी वो तो यहाँ से चलेगी अपना बोरिया बिस्तरा उठा के कि चलो अमेरिका, लेकिन इतना सारा केमिकल छोड़ गई भोपाल में, उसका क्या? वो तो सारा ग्राउंड में जा रहा था ना, और ग्राउंड से पूरा अपना वाटर जो है वो सारा ख़राब हो रहा था केमिकल की वजह से, और लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि लोगों को पानी पीने को नहीं मिल रहा था। और अपनी कंपनी को ये डॉ केमिकल को बेच गए। एक और कंपनी थी वो इंडिया की थी, तो उन्हें बेच दिया कि आप लो अब ये कंपनी, अब हम इस कंपनी को बेच रहे हैं। और डाउ केमिकल वालों ने बोला कि हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि हम सब कुछ क्लीन करवा के दें, जितना भी ये केमिकल है ना जो वाटर में मिक्सअप हो रहा है, इसको हम क्लीन नहीं कराएँगे, हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। इस फिगर में आप देख भी सकते हैं केमिकल के कितने सारे बैग्स पड़े हुए हैं। इसकी वजह से एनिमल्स को भी तो इफेक्ट पड़ रहा है। जो एनिमल्स हैं उन्हें तो पता नहीं है केमिकल है और वो तो खा जा रहे हैं ऐसे ही, तो इनकी तो डेथ हो जाएगी ना, काऊ वगैरह है इनकी तो डेथ हो जाएगी, तो ये तो बहुत गलत हो जाएगा।
इतने ईयर्स बाद भी लोग आज भी फाइट कर रहे हैं जस्टिस के लिए, इंसाफ के लिए, बोल रहे हैं कि हमें सेफ ड्रिंकिंग वाटर दो, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ दो, जॉब दो उन लोगों को जो लोग यूनियन कार्बाइड कंपनी में पॉइजन की वजह से इफ़ेक्ट हुए हैं, उनकी हेल्थ पे इतनी प्रॉब्लम आई है, उन लोगों को भी जॉब दो। पीपल्स डिमांड कर रहे हैं कि जो एंडरसन है ना, यूनियन कार्बाइड कंपनी का चेयरमैन, उसके अगेंस्ट भी एक्शन लेना चाहिए। उस पर तो कोई एक्शन लिया ही नहीं गया, जबकि उसने तो क्रिमिनल काम किया है ना, क्रिमिनल चार्जेस लगने चाहिए और उसको प्रोसिक्यूटेड, उस पर मुकदमा भी चलना चाहिए। ये इंसिडेंट 1984 में हुआ था, तो अब तो 24 ईयर्स से ज़्यादा टाइम हो चुका है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ना 24 ईयर्स, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे हम इस पिक्चर में देख भी सकते हैं कि लोग स्ट्रगल कैसे कर रहे हैं जस्टिस के लिए, कि हमें इंसाफ दो। What is a worker's worth? जो वर्कर हैं, जो लोग काम कर रहे हैं, उनकी क्या वैल्यू है, क्या वर्थ है, क्या कीमत है। अगर हम ये जानना चाहते हैं कि भोपाल डिज़ास्टर क्यों हुआ, तो सबसे पहले ये क्वेश्चन अराइज होता है कि जो यूनियन कार्बाइड की कंपनी थी ना, उन्होंने इंडिया में ही क्यों अपना प्लांट सेटअप किया, क्यों अपनी फैक्ट्री यहाँ पर सेटअप की। तो उसका एक रीज़न ये है कि जो फॉरेन कंपनीज होती है ना, वो इंडिया में आती है क्योंकि यहाँ पे बहुत सस्ती लेबर मिलती है, चीप लेबर मिलती है, कम पैसों में ही काम करने को रेडी हो जाती है। लेकिन ये फॉरेन कंपनीज अगर अपने ही कंट्री में, जैसे कि यूएसए हो गया, वहाँ पर ही कंपनी को सेटअप करेंगी तो वहाँ के जो वर्कर्स होंगे उनको ज़्यादा वेजेस देने पड़ेंगे, वो ज़्यादा मनी मांगेंगे और इंडिया में तो कम में ही काम कर लेते हैं। तो इस वजह से यूएसए की कंपनी सोचती है कि क्यों ना इंडिया जाया जाए, वहाँ पे अपनी कंपनी सेटअप करते हैं और वहाँ पे हमें चीप लेबर मिलेगी, सस्ते दामों में हम काम करवा सकेंगे और लोअर पे यानी कि कम पैसे देंगे और ज़्यादा ज़्यादा आवर्स तक वर्क कराएंगे। कंपनीज वर्कर्स को हाउसिंग फैसिलिटी भी कम देती हैं, तो ये जो एडिशनल एक्सपेंसेस है ना, ये सारा बचा के ही प्रॉफिट कमाती है कंपनीज। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कंपनीज कैन सेव कॉस्ट। ये जो कॉस्ट कटिंग है कि कम पैसा देना और कम फैसिलिटीज देना, तो ये सब सेव करके हायर प्रॉफिट अर्न करती है कंपनीज। और भी डेंजरस तरीकों से कॉस्ट कटिंग करते थे कंपनी वाले, पैसा बचाते थे, जैसे कि लोअर सेफ्टी मेजर्स लिए जाते थे। वर्कर्स की सेफ्टी का तो ध्यान ही नहीं रखा जाता था, कोई डिवाइस ही नहीं था सेफ्टी मेजर्स के लिए, क्योंकि जो कंपनी वाले थे ना, उन्होंने कॉस्ट कटिंग कर रखी थी, पैसा बचा रहे थे वो सारा सेफ्टी मेजर का, सेफ्टी डिवाइस ना ला के बस पैसा बचाओ। इस वजह से जो वर्कर थे उनकी वर्किंग कंडीशन बहुत लोअर थी।
यूनियन कार्बाइड यूसी प्लांट जो था, फैक्ट्री थी भोपाल में, वहाँ पे जो सेफ्टी डिवाइस थे वो माल फंक्शनिंग थे, ख़राब हो रखे थे और उनकी शॉर्ट सप्लाई थी, बहुत ही कम सप्लाई थी, तो ना के बराबर ही थे सेफ्टी डिवाइस, क्योंकि कंपनी वाले पैसा ही नहीं खर्च करना चाहते थे। 1980 से 1984 के बीच का जो टाइम पीरियड था ना, उस टाइम कंपनी ने सोचा क्यों ना वर्क नंबर ऑफ वर्कर्स कम कर दिए जाएं। तो इन्होंने नंबर ऑफ वर्कर्स एकदम हाफ कर दिए। जैसे कि पहले 12 वर्कर काम करते थे तो 12 में से अब 6 वर्कर काम कर रहे हैं, और वो जो 6 वर्कर है ना, उनसे इतना ज़्यादा काम करवाया जा रहा है कि बस पूछो ही मत, वो 12 के बराबर काम कर रहे हैं। इससे कंपनी को क्या प्रॉफिट हुआ देखो, ये प्रॉफिट हुआ कि उनको सिर्फ अब 6 पीपल्स की सैलरी देनी पड़ रही है और काम पूरा पूरा मिल रहा है। तो इस तरीके से भी इन लोगों ने मनी को सेव किया था। कंपनी ने वर्कर्स का जो सेफ्टी ट्रेनिंग टाइम पीरियड था ना, वो भी रिड्यूस कर दिया, कम कर दिया। पहले 6 मंथ की ट्रेनिंग होती थी, फिर इन्होंने 15 डेज की कर दी। और यहाँ भी पैसा बचाने की कोशिश की है, देखो कम डेज की कर दिया जिससे कि इनका पैसा बच जाए। और जो नाइट शिफ्ट होती थी वर्कर्स की, वो भी ख़त्म कर दी, जिससे कि नाइट शिफ्ट का पैसा ना देना पड़े। तो यहाँ भी ये लोग मनी को बचा रहे थे। अगर मैं उस टाइम होती ना तो मैं पक्का बोलती कि अरे कंजूस कंपनी वालों, कहाँ ले जाओगे इतना मनी बचा के, कुछ तो वर्कर्स को दे दो। इस फिगर में आप देख सकते हैं ये कंस्ट्रक्शन साइट पे जो वर्कर्स होते हैं ना, वो हैं। अब इनके लिए कोई भी सेफ्टी इक्विपमेंट होता ही नहीं है, इसी वजह से तो एक्सीडेंट्स हो जाते हैं इन लोगों के ज़्यादा। यहाँ पे कंपैरिजन भी दिया गया है कि जो यूनियन कार्बाइड सेफ्टी सिस्टम है ना, वो भोपाल में कैसा है और यूएस की कंपनी में कैसा है। तो दोनों कंपनीज में यहाँ पे हम कंपैरिजन देखेंगे। यूएसए में एक प्लेस है वेस्ट वर्जीनिया, वहाँ पे computerised warning and monitoring systems है। वहाँ पे कंप्यूटर में ही पता चल जाता है अगर कोई डिजास्टर होने वाला होता है तो। लेकिन भोपाल में ऐसा नहीं है। भोपाल में manual gauges and human sense से डिटेक्ट करना पड़ता है गैस लीक्स, मतलब कि उनको खुद से डिटेक्ट करना पड़ता है, कोई मॉनिटरिंग सिस्टम नहीं होता, कोई कंप्यूटराइज्ड वार्निंग नहीं होती। यूएसए के वेस्ट वर्जीनिया कंपनी में इमरजेंसी एवैक्यूएशन प्लान्स होते हैं। इसका मतलब होता है कि अगर कोई डिजास्टर होता है तो उनके पास इमरजेंसी एग्जिट गेट के लिए, मतलब एवैक्यूएशन मतलब खाली कराना, अगर उस प्लेस को खाली करवाना है उन लोगों को इमरजेंसी टाइम पीरियड में, तो उनके पास पूरा प्रॉपर प्लान होता है। लेकिन भोपाल में तो ये सब चीज़ें नॉन एग्जिस्टेंट है, मतलब इन सब चीज़ों के बारे में सोचते ही नहीं है कि कोई इमरजेंसी एवैक्यूएशन प्लान भी होना चाहिए। सभी कंट्रीज़ में सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को लेके इतने डिफरेंसेस क्यों होते हैं कि कहीं पे तो सेफ्टी स्टैंडर्ड इतना अच्छा है तो किसी कंट्री में बहुत ही बेकार। और जहाँ पे डिज़ास्टर भी होते हैं तो वहाँ पे उन लोगों को, विक्टिम्स को जो सफ़र कर रहे होते हैं उन्हें उतना कंपनसेशन भी नहीं मिलता है, और अगर मिलता भी है तो वो बहुत लो होता है, कम होता है। तो ये सब चीज़ें क्यों होती हैं?
ऐसे डिफरेंसेस क्यों? हमारी कंट्री इंडिया यूएसए के कंपैरिजन में रिच तो नहीं है इतनी, यूएसए रिच है, तो अमीर देश जो होते हैं ना वहाँ पे तो सारे सेफ्टी मेजर्स लिए जाते हैं, लेकिन जो गरीब देश होते हैं उनके कंपैरिजन में वहाँ पे इतने सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए जाते हैं। तो इसके एक पार्ट का आंसर ये है कि जो इंडियन वर्कर्स है ना उनकी कोई वर्थ ही नहीं है, कोई वैल्यू ही नहीं होती, कोई कीमत ही नहीं होती, क्योंकि कोई भी एक वर्कर दूसरे एक वर्कर को रिप्लेस कर सकता है, क्योंकि वर्कर्स की तो यहाँ पे कोई कमी नहीं है। हमारी कंट्री में इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, लोगों के पास जॉब ही नहीं है, तो वर्कर्स ज़्यादा हैं इंडिया में और जॉब कम है, तो इसका पूरा पूरा फ़ायदा कंपनी वाले उठाते हैं। वो सोचते हैं हमारे पास तो वर्कर्स की कोई कमी ही नहीं है, तो वो किसी भी वर्कर को कभी भी निकाल देते हैं। तो वर्कर्स बहुत डरे हुए होते हैं, वो सोचते हैं कि हम कहाँ जाएंगे अगर हमें जॉब से निकाल दिया तो। इस वजह से वो अनसेफ कंडीशन में भी वर्क करने को तैयार हो जाते हैं कि चलो कैसी भी कंडीशन है, बस हमें तो वर्क से मतलब है, काम करने से मतलब है, कम से कम हमें वेजेस तो मिलेगा, मनी तो मिलेगा। वर्कर्स वल्नरेबिलिटी, इट मीन्स जो वर्कर्स होते हैं वो कमज़ोर पड़ जाते हैं एम्प्लॉयर्स के सामने। एम्प्लॉयर्स वो लोग होते हैं जो वर्कर्स को हायर करते हैं, जॉब देते हैं। तो एम्प्लॉयर सोचते हैं कि अब इनको तो ज़रूरत है जॉब की, तो क्यों ना जो सेफ्टी मेजर्स है ना उनको इग्नोर किया जाए वर्क प्लेस पे। सेफ्टी मेजर्स हम देंगे ही नहीं वर्कर्स को, क्योंकि हमारा मनी खर्च होगा और हमको तो मनी सेव करना है ना। भोपाल गैस ट्रेजेडी को इतने ईयर्स हो गए, लेकिन अभी भी रेगुलर रिपोर्ट्स आती हैं एक्सीडेंट की कि कंस्ट्रक्शन साइट पे, माइंस में, फैक्ट्रीज में इतने सारे एक्सीडेंट्स हुए हैं। ये क्यों हुए हैं? क्योंकि जो एम्प्लॉयर्स है ना उनका कैलस एटीट्यूड है। कैलस मतलब होता है कठोर, वो लोग बहुत ज़्यादा कट्टर होते हैं, खड़ूस होते हैं, उनको तो दया भावना होती ही नहीं है, किसी पे दया करनी ही नहीं होती, बस उनको अपने मनी से मतलब है, मनी को बचाओ। क्योंकि ये लोग रिच बनना चाहते हैं, अमीर बनना चाहते हैं, इसलिए पैसा सेव करते हैं, इनको बस पैसे से मतलब है, चाहे किसी की जान क्यों ना चली जाए। Enforcement of safety laws, law को जो बनाता है उसे बोलते हैं लॉ मेकर, और जो उसे लागू कराता है, अप्लाई कराता है, उसे बोलते हैं एनफोर्सर। तो गवर्नमेंट लॉ मेकर भी है और एनफोर्सर भी है, और गवर्नमेंट इंश्योर कराती है कि जो सेफ्टी लॉज है ना वो भी इम्प्लीमेंट होने चाहिए। और गवर्नमेंट की क्या ड्यूटी होती है, देखो यहाँ पे बताया गया है कि जो आर्टिकल 21 है ना हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का, राइट टू लाइफ, उसकी भी गारंटी गवर्नमेंट ही देती है। बोलती है कि कोई भी इस लॉ का वॉयलेशन नहीं करेगा, उल्लंघन नहीं करेगा, सबको मानना पड़ेगा ये लॉ। लेकिन गवर्नमेंट तब क्या कर रही थी जब यूनियन कार्बाइड प्लांट में सेफ्टी स्टैंडर्ड्स का ब्लेटेंट मतलब खुल्लम खुल्ला वॉयलेशन हो रहा था, उल्लंघन किया जा रहा था।
जबकि सेफ्टी स्टैंडर्ड तो राइट टू लाइफ में आता है आर्टिकल 21 में, तब भी जो कंपनी वाले थे उन्होंने वर्कर्स को सेफ्टी स्टैंडर्ड प्रोवाइड ही नहीं करवाए थे। अब ऐसा क्यों हुआ था उस टाइम पर? क्योंकि देखो फर्स्ट यहाँ पे बताया गया है सेफ्टी लॉज वर लैक्स, जो सेफ्टी लॉज थे ना वो बहुत ढीले ढाले थे, स्ट्रिक्ट लॉ नहीं थे। और सेकेंडली बताया गया है कि ये जो ढीले ढाले लॉ थे, वीक सेफ्टी लॉज थे, इनको भी एनफोर्स नहीं करवाया गया था, लागू नहीं करवाया गया था। गवर्नमेंट ऑफिशियल ने भी इस प्लांट को, इस कंपनी को लगाने के लिए मना नहीं किया, जबकि ये हजार्डियस थी, खतरनाक थी, और बोला गया कि आप अपनी कंपनी पॉपुलेटेड लोकेलिटी में लगा सकते हैं, जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ भी इनको परमिशन दे दी। कुछ म्युनिसिपल ऑफिशियल्स थे भोपाल के, उन्होंने ऑब्जेक्शन भी उठाया कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, यहाँ पे तो लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी। और ये जो मिथाइल आइसोसाइनेट एमआईसी गैस है ये कितनी नुकसानदायक होगी लोगों के लिए, ये तो सेफ्टी वॉयलेशन हो रहा है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि हाँ हमें पता है, लेकिन अगर कोई कंपनी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रही है तो इससे लोगों को जॉब मिल सकेगी, कम से कम लोगों को जॉब तो मिल रही है। लेकिन गवर्नमेंट ने ये नहीं सोचा कि जब इसका इंस्टॉलेशन हो रहा था ना, कंपनी बन रही थी 1978 में, तब एटलीस्ट ये लोग क्लीनर टेक्नोलॉजी यूज़ करते कंपनी वाले, यूनियन कार्बाइड वाले, या फिर कोई सेफर प्रोसीजर यूज़ करते, तो इससे लोगों को प्रॉब्लम तो नहीं होती एटलीस्ट। लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ सोचा ही नहीं। इवन जो गवर्नमेंट इंस्पेक्टर्स थे ना, वो इस प्लांट के लिए, कंपनी के लिए जो भी प्रोसीजर हो रहा था उस सबको अप्रूव करते चले जा रहे थे, जबकि रिपीटेड इंसिडेंट हो रहे थे गैस लीक के, लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी, तो भी ये लोग देख ही नहीं रहे थे, सब कुछ इग्नोर किया जा रहा था। ये चीज़ें गलत थी ना। लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ सोचा ही नहीं। इवन जो गवर्नमेंट इंस्पेक्टर्स थे ना, वो इस प्लांट के लिए, कंपनी के लिए जो भी प्रोसीजर हो रहा था उस सबको अप्रूव करते चले जा रहे थे, जबकि रिपीटेड इंसिडेंट हो रहे थे गैस लीक के, लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी, तो भी ये लोग देख ही नहीं रहे थे, सब कुछ इग्नोर किया जा रहा था। गवर्नमेंट लॉ को बनाती है और उसको एनफोर्स करवाती है, लागू करवाती है, लेकिन यहाँ पे तो सब कुछ कॉन्ट्रेरी हो रहा है, ऑपोजिट हो रहा है। पीपल के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए। और गवर्नमेंट तो जो सेफ्टी मेजर्स होते हैं ना, जो भी सेफ्टी दी जाती है, गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनी उसको इग्नोर कर रही है, डिसरिगार्डेड कर रही है, वर्कर्स को सेफ्टी नहीं मिल पा रही है। This is obviously not at all desirable. ये सब चीज़ें डिजायरेबल नहीं है, ठीक नहीं है। तो जो इंडस्ट्रीज होती है ना, चाहे वो लोकल हो या फिर फॉरेन कंपनीज हो, तो इंडिया में जो कंपनीज आती हैं उनके लिए स्ट्रॉन्गर लॉ बनने चाहिए, जिससे कि जो वर्कर्स हैं ना उनको प्रोटेक्ट करके रखा जाए, और जो लॉज होते हैं उनको एनफोर्स करवाते हैं ना, लागू करवाते हैं, तो बेटर तरीके से करवाना चाहिए कि लोग उसको फॉलो करें। यहाँ पे बताया गया है कि जो ट्रेवल एजेंसी है ना, उन्होंने 8 लाख का कंपनसेशन दिया था टूरिस्ट को, क्योंकि वो डिज्नीलैंड और पेरिस नहीं लेकर जा पाए थे शॉपिंग के लिए टूरिस्ट को, तो उन्होंने पैसे देना पड़ा। लेकिन भोपाल गैस ट्रेजेडी में उतना मनी नहीं मिला था लोगों को, वर्कर्स को, क्योंकि यहाँ पे जो वर्कर्स थे वो पुअर थे। लेकिन अगर ट्रेवल एजेंसी वाला केस देखे, वहाँ पे तो पीपल्स जो थे वो रिच थे, इस वजह से उन्होंने 8 लाख का कंपनसेशन ले लिया, 8 लाख रुपीस ले लिए ट्रेवल एजेंसी से। New laws to protect the environment 1984 के बाद बहुत ही कम लॉज बनाए गए एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, और जो बनवाए भी गए वो एनफोर्स नहीं किए गए, लागू नहीं किए गए। तो एनवायरनमेंट को ऐसे ट्रीट किया जाता था कि जैसे वो फ्री एंटिटी है, फ्री में मिल रहा है, कितना भी पॉल्यूट कर लो, चाहे वो एयर हो चाहे वो वाटर हो, कोई रिस्ट्रिक्शंस ही नहीं थी इंडस्ट्रीज पे। रिवर्स को, एयर को, ग्राउंड वाटर को बहुत बुरी तरीके से इन्होंने गंदा कर रखा था। एनवायरनमेंट इतना पॉल्यूट हो गया था कि उसकी वजह से लोगों की हेल्थ खराब होने लग गई थी। लेकिन कंपनी वालों को क्या है, उन्हें तो बस अपने मनी से ही मतलब था। यूनियन कार्बाइड की जो कंपनी थी उन्होंने देख लिया कि भैया यहाँ पे इंडिया पे तो लोअर सेफ्टी स्टैंडर्ड्स है, यहाँ पे तो सेफ्टी को ध्यान ही नहीं दिया जाता, तो क्यों पैसा खराब करना क्लीन अप करने के लिए, पॉल्यूशन होने दो, हो रहा है तो क्यों हम क्लीन करवाएँ एनवायरनमेंट को। लेकिन यूएसए में ऐसा नहीं था, वहाँ पे तो नेसेसरी था कि आपको पहले एनवायरनमेंट का और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स का ख्याल रखना पड़ेगा, अदरवाइज आप कंपनी को नहीं सेटअप कर सकते हो। इंडिया में जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, भोपाल डिजास्टर हुआ था, उसकी वजह से इन्वायरमेंट में काफ़ी सारे इशू आए थे, क्योंकि उस गैस के लीक होने की वजह से वहाँ के जो आसपास के लोग थे ना, वो लोग भी अफेक्ट हुए थे। ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ ओनली वर्कर्स को ही प्रॉब्लम हुई थी, और भी आसपास के लोगों को प्रॉब्लम हुई थी इस पॉइजनस गैस की वजह से। तब लोगों को फील हुआ कि अच्छा, ये जो हमारे इंडिया में लॉज बने हैं ना, ये वीक हैं, ये वर्कर को क्या हम लोगों को ही अच्छे से कवर नहीं कर पा रहे हैं, हम लोग को इतना सफ़र करना पड़ रहा है, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स हो रहे हैं इतने सारे। एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट ने प्रेशर बनाया गवर्नमेंट पे कि आपको न्यू लॉज बनाने चाहिए एनवायरनमेंट के लिए। भोपाल गैस ट्रेजेडी से कितना बुरा हुआ लोगों का, तो फाइनली गवर्नमेंट ने न्यू लॉज बनाए एनवायरनमेंट के और कहा कि जो भी पॉल्यूटर होगा ना, जो भी पॉल्यूशन करेगा उसे पनिशमेंट मिलेगी। अगर किसी ने भी एनवायरनमेंट को डैमेज किया तो उसे अकाउंटेबल यानी कि चार्जेबल पैसा देना पड़ेगा या फिर आंसर करना पड़ेगा, पनिशमेंट मिलेगी अच्छी खासी, क्योंकि एनवायरनमेंट जो है ना वो जनरेशन टू जनरेशन यूज होता है, इसको हमें डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए इंडस्ट्री के डेवलपमेंट की वजह से। Dow, how many more must die. Bhopal gas tragedy होने के बाद यूएस कंपनी तो अपना चली गई थी बेच के डाउ कंपनी को, तो अभी जो डाउ कंपनी है ना, इन्होंने भी एनवायरनमेंट को क्लीन नहीं करवाया और गवर्नमेंट ने फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड पेंट करवाया हुआ है, जिससे कि लोग यहाँ से पानी ना लें, तब भी लोग यहाँ से पानी ले रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है।
Sustainable development goal number 9 है industry innovation and infrastructure. Industry को इनोवेट करना और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, उसको अच्छे से कंपनी को सेटअप करना। कोर्ट ने भी अपने जजमेंट में बोला कि हेल्दी एनवायरनमेंट तो सभी का राइट है, ये फंडामेंटल राइट टू लाइफ में आता है। Subhash Kumar versus state of Bihar का जो केस था ना, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था right to life fundamental right है क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 21 में लिखा गया है और इसमें बताया गया है कि सभी लोगों को पॉल्यूशन फ्री वाटर और एयर इंजॉय करने का अधिकार है। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो लॉ और प्रोसीजर को सेटअप करे और चेक करे कि कहीं पॉल्यूशन तो नहीं है कहीं, और क्लीन करे रिवर को और हैवी फाइन लगाए उन लोगों को जो लोग पॉल्यूशन फैलाते हैं। Environment as a public facility, court ने स्ट्रॉन्ग ऑर्डर लेना स्टार्ट कर दिए थे एनवायरमेंटल इश्यूज के लिए, लेकिन इससे बहुत सारे पीपल को प्रॉब्लम भी हो रही थी क्योंकि इंडस्ट्री क्लोज हो गई थी, बंद हो गई थी, तो जॉब नहीं मिल रही थी, तो वर्कर्स को प्रॉब्लम हो रही थी स्पेशली। तो कोर्ट ने बोला कि जो दिल्ली में रेजिडेंशियल एरिया है ना, जहाँ पे लोग रहते हैं, वहाँ के आसपास कोई इंडस्ट्री नहीं होनी चाहिए, वहाँ पे जितनी भी इंडस्ट्रीज है उसे क्लोज कर दो या शिफ्ट कर दो किसी और सिटी में। ये इंडस्ट्रीज यमुना रिवर को पॉल्यूट कर रही थी, पूरी रिवर गंदी हो चुकी थी क्योंकि यहाँ पे कोई भी रूल को फॉलो नहीं किया जा रहा था सेटअप करने से पहले इंडस्ट्री का। कोर्ट ने ये प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दी थी पॉल्यूशन की, लेकिन एक और प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी। जितनी भी इंडस्ट्रीज बंद हुई थी ना, उनमें जो वर्कर्स काम करते थे उन्होंने अपनी जॉब लॉस कर दी थी। बाकी की जो इंडस्ट्रीज थी जो किसी और सिटी में जाके सेटअप हो गई थी, वहाँ पे अब वर्कर्स कैसे जाएं इतनी दूर, तो वर्कर्स को बहुत दूर पड़ता था, तो ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी वर्कर्स के लिए। और कोर्ट ने तो ये बोल दिया कि किसी और जगह पे सेटअप करो इंडस्ट्री का, अरे कहीं और वो सेटअप करेंगे तो उस प्लेस पे भी तो पॉल्यूशन होगा, वहाँ भी तो लोगों को इफेक्ट होगा, वहाँ भी तो सेफ्टी कंडीशन अच्छे से रखनी पड़ेगी। डिसीजन लेने से पहले ये चीज़ें तो सोची ही नहीं कोर्ट ने। इंडिया में रिसर्च हुई है एनवायरमेंटल इश्यूज को लेके, तो ये बताया गया है कि जो मिडिल क्लास फैमिलीज होती है ना, वो तो अपना सॉल्यूशन कर लेती हैं, लेकिन जो पुअर पीपल होते हैं वो लोग सफ़र करते हैं, उन लोगों को प्रॉब्लम ज़्यादा होती है क्योंकि उनके बारे में कोई सोचता ही नहीं है। जैसे कि जो स्लम एरिया होता है ना, झोपड़पट्टी वाला एरिया होता है, उसको बोला जाता है कि इसको हटाओ जिससे कि हमारी जो सिटी है वो ब्यूटीफुल दिखे। ऐसा ही केस अभी हमने ऊपर देखा कि जो फैक्ट्री पॉल्यूशन फैलाती हैं उनको सिटी के बाहर वाले एरिया में शिफ्ट कर दिया गया, लेकिन जो सिटी का बाहर वाला एरिया है वहाँ पे भी तो लोग रह रहे हैं, गरीब लोग रहते हैं, लेकिन है तो पीपल्स ना, उनमें भी तो जान है, तो उनके बारे में तो कोई सोच ही नहीं रहा है। और जो वर्कर्स हैं उनकी सेफ्टी के बारे में भी कोई नहीं सोच रहा है। बस ये लगा है कि अपने आसपास अच्छा हो मिडिल क्लास फैमिली को और रिच फैमिली को तो यही लगता है कि बस हमारे आसपास अच्छा हो, चाहे गरीब लोग कैसे भी रहे, हमें कोई मतलब ही नहीं है।
इन सब चैलेंजेस का कोई तो सॉल्यूशन होना चाहिए ना, जिससे कि सभी लोगों को क्लीन एनवायरनमेंट का बेनिफिट मिल सके। फैक्ट्रीज को क्लीनर टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए और गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए फैक्ट्रीज को। ये बोलना चाहिए कि अगर आप लोग पॉल्यूशन करोगे तो आपको फाइन लगेगा। तो इससे ये होगा कि देखो फैक्ट्री भी अच्छे से सेटअप हो सकेगी, लोगों को जॉब भी मिल सकेगी और ना एनवायरनमेंट भी पॉल्यूशन फ्री रहेगा, क्योंकि उनको मन में डर रहेगा ना फैक्ट्री वालों के कि हाँ अगर हमने पॉल्यूशन किया तो हमें फाइन लगेगा। तो इससे फैक्ट्री बंद भी नहीं होगी और हमारा जो एनवायरनमेंट है वो पॉल्यूशन फ्री भी रहेगा। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि जो व्हीकल्स होते हैं ना, तो वो सबसे ज़्यादा एनवायरमेंटल पॉल्यूशन करते हैं। एयर पॉल्यूशन सबसे ज़्यादा व्हीकल से ही होता है। तो 1998 के टाइम पर ना सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जो भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स है ना, जो डीजल से चल रहे हैं, तो उनको स्विच करके कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस में सीएनजी में कन्वर्ट कर दिया जाए, क्योंकि सीएनजी से ना कम पॉल्यूशन होता है। दिल्ली जैसे सिटी में तो सबसे ज़्यादा एयर पॉल्यूशन होता है। और centre for science and environmental report में बताया गया है कि जो न्यू दिल्ली है ना, वहाँ पे highly level of toxic substance है एयर में, सबसे ज़्यादा धुआँ होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये व्हीकल भी कितना धुआँ कर रहा है, तो इससे एयर पॉल्यूशन ही तो हो रहा है। यहाँ पे एक और फिगर दी गई है एक फैक्ट्री की। यहाँ पे देखिए आप ये सारे वर्कर्स कैसे बैठे हुए हैं, क्योंकि ये फैक्ट्री जो है क्लोज हो गई है और यहाँ पर इन लोगों को पैसा नहीं मिल रहा है, डेली वेज लेबरर हैं ये। कंक्लूजन, इसमें बताया गया है कि लॉ इम्पोर्टेंट क्यों होते हैं। देखो मार्केट के लिए, ऑफिस के लिए, फैक्ट्री के लिए। तो जो प्राइवेट कंपनी है, कॉन्ट्रैक्टर है, बिजनेस पर्सन है, ये इन लोगों को तो हाई प्रॉफिट कमाना है और इस चीज़ के लिए वो कुछ भी गलत काम करते हैं, अनफेयर प्रैक्टिस करते हैं। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए तो लॉ होना बहुत ज़रूरी है। और जो वर्कर्स हैं उनको भी कम वेजेस देते हैं, चिल्ड्रंस को भी, बच्चों को भी रख लेते हैं काम के लिए और उनकी वर्किंग कंडीशन भी बहुत ख़राब कर देते हैं, इन्वायरमेंट को भी डैमेज करते हैं। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए लॉ होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। गवर्नमेंट का भी इसमें मेजर रोल होता है। गवर्नमेंट उन एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करती है प्राइवेट कंपनी की जो कि बहुत गलत होती हैं, इस वजह से लॉ बनाए जाते हैं। और ये भी देखते हैं गवर्नमेंट कि वो लॉ को फॉलो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कोई अनफेयर प्रैक्टिस तो नहीं कर रहे हैं, कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं वर्कर के साथ, वर्कर्स को Social Justice तो मिल रहा है, इंसाफ तो मिल रहा है ना। लॉ अगर वीक पड़ जाते हैं तो लोगों के साथ बहुत गलत होता है, या फिर उनको पुअरली इन्फोर्स किया जाए, अप्लाई ना किया जाए अच्छे से, जैसे कि भोपाल गैस ट्रेजेडी में हुआ था। पीपल्स, लोग भी प्राइवेट कंपनी और गवर्नमेंट पे प्रेशर एक्सर्ट कर सकते हैं, प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं कि हमें एनवायरनमेंट क्लीन चाहिए, हमें जस्टिस दो, इंसाफ दो। तो इससे ये होता है कि लॉज बन जाते हैं, क्योंकि कोर्ट है ना वो पीपल की ही फेवर लेता है, बोलते हैं कि हाँ सही बोल रहे हैं, एनवायरनमेंट खराब हो रहा है, लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, और राइट टू लाइफ तो सभी का अधिकार है ना।
हेल्थी एनवायरनमेंट तो सभी को चाहिए होता है ना। ऐसे ही वर्कर्स राइट हैं कुछ, जैसे कि राइट टू वर्क, वर्क करने का अधिकार, राइट टू फेयर वेजेस, उतना पैसा मिले जितना लोग काम कर रहे हैं, एटलीस्ट उतना पैसा तो मिले, लोगों को कम पैसा ना दिया जाए। और जो उनकी वर्किंग कंडीशन है ना वो भी अच्छी होनी चाहिए, उनके लिए सेफ्टी मेजर्स होने चाहिए। तो अगर पीपल्स स्ट्रॉन्गर लॉ की डिमांड करेंगे ना, प्रोटेस्ट करेंगे, तो लॉ बन जाते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं बनते, क्योंकि राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार तो सभी को है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 8 में बोला गया है decent work and economic growth. अच्छी वर्क कंडीशन होनी चाहिए तभी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। यहाँ पे आप ये फिगर देख सकते हैं, शिप की फिगर है। तो इसमें बताया गया है कि जो रिच कंट्री होती है ना वो पुअर कंट्री में टॉक्सिक सब्सटेंसेस को भेज देती है इंडस्ट्री के, जैसे कि साउथ एशियन कंट्री हुई, जैसे इंडिया हो गया, बांग्लादेश और पाकिस्तान, यहाँ पे काफ़ी सारे टॉक्सिक सब्सटेंसेस को भेजा जाता है, जैसे कि पेस्टिसाइड हो गए, एब्स्टर्स हो गए और जिंक और लेड। इससे क्या होता है कि रिवर ख़राब हो जाती है, गंदी हो जाती है। और ऐसे ही जो शिप ब्रेकिंग का काम होता है ना, जो शिप ख़राब हो जाती है जिस कंट्री की, वो इन एरिया में भेज देते हैं, साउथ एशिया कंट्रीज में भेज देते हैं, जैसे कि बांग्लादेश हो गया और इंडिया हो गया, वहाँ पे आके तोड़ ताड़ के और रिवर्स में डाल देते हैं वो सारा कचरा। तो इससे क्या होता है, जो इंडिया और बांग्लादेश के आसपास की रिवर्स है ना वो पॉल्यूट हो जाती है, वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसे स्ट्रॉन्ग लॉ बनाए ही नहीं गए हैं। तो जो भी रिच कंट्री होती है वो इस चीज़ का फ़ायदा उठा लेती है। चैप्टर होता है हमारा finish. If you like this video please share with your friends. Thank you.